Hi guys welcome back to my channel कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे। सो गाइस आज का मेरा जो ये वीडियो है वो मैं स्टार्ट कर रही हूँ अपनी विंटर की स्किन केयर या आप स्किन पॉलिशिंग कह लीजिए। तो मैंने अपने फेस पे पहले एक अच्छा सा फेस मास्क लगा लिया था। मैंने रिसेंटली आप लोगों के साथ शेयर किया है mamaearth का। तो मैंने वो mamaearth का फेस मास्क लगाया था अपने फेस पे और उसके बाद मैं करने लगी हूँ अपने ब्लैक हेड्स और चिन एरिया के ब्लैक हेड्स को रिमूव। तो उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ nivea की clear up strip T zone के लिए। इसका मेरा फुल अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू भी है मेरे चैनल के ऊपर। अगर आप लोगों को वो देखना है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके इसका फुल रिव्यू चेक कर सकते हैं। सो ये गाइज टू स्ट्रिप्स आती हैं like nose, chin and forehead के लिए। तो मेरी जो चिन वाली स्ट्रिप है वो ख़त्म हो गई है, तो मैंने सोचा जो नोज़ वाली होती है ना वो उसमें बीच में एक्स्ट्रा होती है बॉक्स में, तो वही मैं अपनी चिन के ऊपर लगा लूँगी और नोज़ के ऊपर लगा लूँगी। ये बहुत अच्छे से काम करता है। बस आपको अपने जिस एरिया पे आपको लगाना है लाइक टी जोन पे, अपने नोज़, फोरहेड और चिन पे, उसको आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है पहले, और वेट करने के बाद आपको अच्छे से स्टिक कर लेनी है आ, अपनी जो ये स्ट्रिप होती है। और उसके बाद इसको टेन टू फिफ्टीन मिनट के लिए आपको वेट करने देना है। और जब आप चेक करें तो ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड हो जानी चाहिए। अगर ये हार्ड नहीं हुई है, बिल्कुल जैसे प्लास्टर होता है ना, तो फिर आप थोड़ा सा टाइम इसको और छोड़िए और उसके बाद ही इसको रिमूव कीजिए। और फिर इसके आप रिजल्ट देखिएगा कि ये बहुत अच्छे से रिमूव करते हैं ब्लैक हेड्स को। जिनको वाइट हेड्स की भी थोड़ी थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है या ओपन पोर्स की भी, उसके लिए भी ये बहुत अच्छे से काम करती है। सो गाइज जो विंटर का टाइम होता है ना, तब हम अपनी स्किन का ज़्यादा एक्स्ट्रा ख्याल रखें तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि जो फेस में क्रैक्स हो जाते हैं और ड्राइनेस हो जाती है या विंटर्स में हमारी स्किन थोड़ी सेंसिटिव हो जाती है, तो उससे हमें अपनी स्किन का खूब ख्याल रखना चाहिए। सो ये देखिए रिज़ल्ट। अच्छा जी, मॉर्निंग में मेरी जो स्किन केयर है वो तो मेरी हो गई है। सो अब टाइम हो गया है लंच का। तो ये जो छोटा सा एक क्लिप है वो मैंने आपको रात का दिखाया था, क्योंकि मैंने चने भिगो कर रखे थे रात को, और नेक्स्ट डे ये देखिए काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं और उससे ये बहुत अच्छे से कुक होते हैं। और साथ में मैंने बीच में टी बैग्स डाल दिए हैं, क्योंकि वो मुझे कलर है ना थोड़ा सा वो बहुत अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पे आज कोशिश कर रही हूँ बनाने की तंदूरी कुलचा और छोले। तो उसके लिए मैंने ले लिया है आटा और उसमें थोड़ा सा नमक और चीनी दही डालकर उसको मैंने गूंद लिया है और उसको पंद्रह मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया है।
और कुलचे और छोले के साथ खाने के लिए जो अचार होता है ना, वो उसको मिक्स कर लिया है मैंने रेड अनियन के साथ। तो ये बहुत ही ज़्यादा यम लगता है, बहुत ही ज़्यादा माउथ वाटरिंग होता है और इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है उसके साथ, जो चना और कुलचा होता है उसके साथ। तो तो ये आटा रेस्ट करने के बाद ऐसा सा कुछ हो गया है और उसको अच्छे से बेल के मैंने गाइस इसके ऊपर थोड़ी सी कलौंजी और मेथी लगा ली है। तो कढ़ाई होती है ना, जो हमारे पास यहाँ पे तंदूर तो हो नहीं सकता है, हो सकता है कहीं किसी के पास हो भी, तो मेरे पास तंदूर नहीं है, तो मैंने कढ़ाई में इसको कुलचे को लगा दिया है। तो ये कुक हो जाता है बड़े अच्छे से उसमें और उसको फिर उल्टा कर देते हैं, जो पैन होता है ना उसको उल्टा कर देते हैं कढ़ाई को, और थोड़ा सा जहाँ जहाँ से ये फिर वो रह जाता है उसको आप अपनी जो गैस है उसके ऊपर आप अपना बर्नर के ऊपर कुक कर सकते हैं। तो बड़े ही अच्छे से यमी से कुलचे छोले और ये साथ में सैलड तैयार हुआ और बहुत मज़ा आया खा के। और उसके ऊपर मक्खन अच्छे से लगा के काफ़ी ढेर सारी कैलोरीज है ना वो एक बार में ले लें। बात करते करते मुझे वॉइस ओवर करते करते मेरे मुंह में पानी आ रहा है, आपको पता लग रहा होगा। सो गाइस छोले जो है ना वो ज़रूर रात को भिगो कर रखें अगर आपको खाने हैं, क्योंकि वो अच्छे से स्लोली कुक होते हैं ना तो फिर हाफ कुक पहले ही हो जाते हैं, तो वो हेल्दी भी होते हैं बहुत ज़्यादा खाने। एकदम से अगर हम छोले, अगर इमरजेंसी कोई आ गई तो वो अलग बात है, तो इसमें कोई सोडा वगैरह भी नहीं डालना पड़ता है। एलो जी करो मजे लवो, खाओ पियो ऐश करो मित्रों, दिल पर किसी का दिखायो ना। तो ये गाना है, एक सॉन्ग है, पर ये बात बिल्कुल सच्ची है, तो आप बिल्कुल लाइफ में ये ज़रूर ध्यान रखिए इस बात का। सो, ये था ऑलमोस्ट मेरा आज का फुल डे रूटीन ही आप लोगों के साथ। मॉर्निंग में मैंने आपका स्किन केयर अपना आप लोगों के साथ शेयर किया है, फिर मैंने लंच शेयर किया है, शाम का थोड़ा सा रूटीन मैंने बीच में से स्किप करके ये आपको दिखा रही हूँ। जो बच्चे हैं ना वो स्लाइम खोल रहे हैं, तो ये स्लाइम का बॉक्स है, एक्सपेरिमेंट बॉक्स टाइप ही इसे कह सकते हैं। इसमें ये अभी सारा प्रिपेयर करेंगे बच्चे और एक स्लाइम बना लेंगे। वैसे तो बड़ी ही बेकार सी चीज़ होती है, ऐसे चिपचिपी सी हर जगह पे लगती रहती है, पर इनको बच्चों को ऐसे एक्सपेरिमेंट करके बहुत अच्छा लगता है और जब बच्चे खुश होते हैं तो फिर मम्मा तो अपने आप ही खुश हो जाती है। सो गाइस दिल कदे किसी दा दिखायो ना, जो ये मैं आपको बता रही थी। बात ये होती है कि हमारी लाइफ में कुछ लोग हमें ऐसे मिलते हैं जो हमारा बहुत मन दुखाते हैं, हमें बहुत हर्ट करते हैं, और वो जो लोग होते हैं वो किसी को पता भी नहीं लगने देते कि ये एक बंदे को हर्ट कर रहे हैं। और ज़्यादातर जो लोग हमें हर्ट करते हैं वो हमारे अपने ही होते हैं, क्योंकि कुछ लोगों को ये आर्ट आता होता है, कला आती होती है डबल फेस पहनने की, क्योंकि वो किसी के साथ, एक बंदे के साथ कुछ और होते हैं और किसी और जगह में वो कुछ और तरह के होते हैं। लाइक पर ये बात यह है कि अगर आप खुद के अपनों को प्यार, रिस्पेक्ट नहीं दे सकते हैं ना, तो आप बाहर चाहे जितना मर्जी दान कर लें, लोगों को अच्छा बोल लें, लोगों की हेल्प कर लें, लोगों की इज्जत कर लें, पर अगर आप खुद अपने जो अपनों का अगर आप ख्याल या प्यार या उनके लिए सोच नहीं सकते ना, तो वो जो बाहर आप किसी को प्यार, इज्जत और हेल्प कर रहे हैं ना, तो वो वो भगवान देखता है, वो परमात्मा ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੇਖਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨਾ, ਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਬਰ ਰੱਖ ਬੰਦਿਆ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜ਼ਰੂਰ ਜਵਾਬ ਦੇਗਾ ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ।
सो, ये सारी बातें होती हैं गाइस सो ट्राई किया कीजिए कि लाइफ में आप दूसरे बंदे को हर्ट ना करें जानबूझ के हर्ट ना करें। अननोइंगली अगर कोई हर्ट हो जाता है तो सम टाइम जो कम्युनिकेशन गैप होता है या जो कंसेप्ट होता है किसी के माइंड में कुछ और होता है क्योंकि कुछ कोई बंदा कुछ और सोच रहा होता है और आप कुछ और सोच रहे होते हैं तो आपको ऐसे लगता है कि शायद आप किसी ने आपको इंटेंशनली हर्ट किया है पर मे बी उसका कोई रीज़न होता होगा। पर अगर आप जानबूझ के किसी को हर्ट करते हैं ना तो प्लीज़ गाइस ट्राई किया कीजिए कि वो चीज़ घूम के आपके ऊपर भी आ सकती है, क्योंकि जो कर्मा होता है और जो ट्रुथ होता है वो घूम के हर किसी के ऊपर आता है। यहाँ पे हमारी जो slime है वो रेडी हो गई है, इसमें एक्टिवेटर डाल दिया गया है और इसको 15 मिनट के लिए छोड़ना है। और 15 मिनट के छोड़ने के बाद इसको फिर थोड़ा सा हाथ में आटे की तरह किचर पिचर करना है तो और ये बड़ा अच्छा सा इसका टेक्सचर हो जाएगा। ये clementoni का गाइस जो slime है आप देख रहे हैं अच्छे से, तो clementoni के बड़े अच्छे अच्छे से आते हैं टॉयज़। ये देखिए अंधेरे में चमक रहा है क्योंकि ये यही वाला इनको बच्चों को चाहिए था। ये मेरा जो बेटा है ना बड़ा ही एक्साइटेड हो रहा है दोनों आपस में मिलके, और ये वेट कर रहे हैं लाइट में रख के कि ये चार्ज हो जाए।
ਰਾਕਿਨ ਬਾਬੂ ਦਿਖਾਓ ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਆਪਣੀ ਓਰੋਲੋਜੋ ਚ।
Sono rimasti 9 minuti.
ਇੱਧਰ ਆ ਕੇ ਦਿਖਾਓ ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ।
9 minuti.
ਦਿਖਾਓ ਕਿੰਨੇ ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ।
Accendiamo.
Ecco.
9 minuti.
Quanti minuti manca Enrique?
Sì.
Nove.
9.
Nove minuti. <laughs> ਕਿੰਨਾ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਇੱਕ ਮਿੰਟ 'ਚ ਟਾਈਮਰ ਲਾ ਲਿਆ ਮੇਰੇ ਲਾਟੂ ਨੇ।
19, 18, 17, 16, 14, 13, 12, 11, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
4 3 2 1 Vai!
तो ये देखिए आप, ये गंदा सा कुछ चिपचिपा सा बन गया है, पर ये बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं बच्चे, तो अच्छी चीज़ है। सो, उम्मीद करती हूँ आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए और नए हैं मेरे चैनल के ऊपर तो सब्सक्राइब भी कीजिए। हम मिलते हैं अब किसी नए व्लॉग में। टिल then आप अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें।